Hello friends, welcome to my channel. आज हम सिर्फ ढाई मीटर कपड़े में फ्लेयर्ड ए लाइन कुर्ती बनाएंगे। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को हमने डबल फोल्ड करके रखा है। तो ये इस फैब्रिक की लंबाई है और इसकी जो लंबाई है वो 49 इंच की आई है डबल फोल्ड में। तो अभी हम इसको चौड़ाई में फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से उठाकर हमें इसको फोर फोल्ड कर लेना है। तो हमने इस फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। अब यहाँ पर फोल्ड साइड है और यहाँ पर ओपन साइड है। तो ये जो फोल्ड साइड है यहाँ से हम स्लीव्स के लिए कपड़ा निकालेंगे। तो यहाँ से हम फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से पूरे में फाइव इंच पे निशान लगाते जाना है और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेनी है और हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स के लिए कपड़ा निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। तो जितना आप शोल्डर लेते हैं उसका हाफ करना है। तो यहाँ पर मैं शोल्डर लेती हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच, तो उसका हाफ करेंगे तो वो आ जाता है सवा तीन इंच। प्लस उसमें हम हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर लेंगे तो वो आया पौने चार इंच। तो यहाँ पर हम पौने चार इंच पे निशान लगा लेंगे थ्री पॉइंट सेवन फाइव इंच पे। उसके बाद नीचे की तरफ हम लेंथ लेंगे इसकी। अभी यहाँ से हम लेंथ लेंगे तो लेंथ मैं ले रही हूँ सेवनटीन इंच। तो small medium large XL size के लिए हमें यहाँ पर सेवनटीन इंच ही ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर भी हम पौने चार इंच लेंगे जो ऊपर की तरफ लिया है वही। और यहाँ पर अभी हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी बॉटम में हम इसके सेंटर पे एक निशान लगा लेंगे। तो इसका सेंटर आ रहा है साढ़े दस इंच पे, तो हम साढ़े दस इंच पे निशान लगा लेंगे। और अभी इन दोनों पॉइंट्स को हम तिरछा जोड़ देंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इस पार्ट को उठाकर हमें इस तरफ करना है। तो ये जो सीधी साइड है ये हमें यहाँ पर तिरछी वाली साइड से मिला लेनी है। तो इस तरह से हम इसको रखेंगे। यहाँ पर हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखना है हमें, क्योंकि हाफ इंच का हमें सिलाई में लगेगा मार्जिन। तो अच्छे से चारों फैब्रिक को अच्छे से सेट करना है, उसके बाद ही इसके ऊपर रखना है।
अभी यहाँ पर हमें पूरे में पिंस लगा लेने हैं नीचे तक। अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। उसके बाद हम कमर की लेंथ लेंगे तो कमर की लेंथ मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी वन इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। और जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी इसको हमें क्रॉस में एक्सटेंड कर देना है नीचे बॉटम तक। अभी यहाँ पर हम थ्री इंच या टू इंच पे मार्क करेंगे और उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। इससे साइड से कोने नहीं निकलते हैं। अभी आर्मोल ड्रॉ करना है तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्मोल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप में ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए। तो यहाँ पर फ्रंट के लिए राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे और नेक डीप में ले रही हूँ फोर इंच। यहाँ पर भी राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो मार्किंग हो गई है, अभी कटिंग करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी ये पिंस हटा देंगे। तो अभी हमें इसको ओपन करना है और इसमें से जो अंदर का पार्ट है वो बैक का है, तो इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ। उसके बाद इसको फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक की कटिंग कर लेंगे।
तो फ्रंट नेक की कटिंग हो गई है। अभी इसको भी हम ओपन करके रखेंगे और इसमें से अंदर के दो पार्ट्स हैं वो बैक के हैं तो उनको साइड में करेंगे और वापस इसको फोल्ड करके फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे इस तरह से। अभी ये जैसा था वैसा ही इसको वापस रख देना है। इसको भी ओपन करेंगे और जैसा था वैसा ही रखेंगे और इसको फिर से फोल्ड कर देंगे। तो अभी ये कलियाँ हमारी चार है साइड की, दो फ्रंट के लिए और दो बैक के लिए, और ये बीच के दो पार्ट्स है फ्रंट और बैक के। तो इसको हम ओपन करके रखेंगे। इसमें से कोई भी एक पार्ट को हम साइड में रख लेंगे। तो फ्रंट पार्ट को मैं साइड में रख रही हूँ और इसी तरह से ऊपर का और नीचे का ये दो पार्ट फ्रंट के हैं तो इनको भी मैं साइड में रख रही हूँ। बीच के दो पार्ट बैक के हैं। तो ये बैक पार्ट है। अभी बैक पार्ट में हमें अटैच करना है इन कलियों को। तो अभी हम इनको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से इसको इसके ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच कर लेना है ऊपर से नीचे तक। इसी तरह से दूसरे साइड में भी हम इसको इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से हमने तीन कलियाँ बैक के लिए अटैच कर ली है और सेम इसी तरह से तीन कलियाँ हमने फ्रंट पार्ट के लिए भी अटैच कर ली है। अभी हम इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर दूसरे पार्ट को भी हम फोल्ड करते हुए ही रखेंगे। तो यहाँ पर कलियाँ जॉइंट करने के बाद ये ऊपर नीचे हुआ है तो इसको हम बराबर राउंड में कट कर लेंगे। तो अभी इसका घेरा मेजर करेंगे तो इस तरह से ये पूरा 27 इंच का आया है तो 27 को हम चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आ जाता है 108 इंच। तो ये पूरा घेरा हमारा 108 इंच का रेडी होगा। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने टेन इंच की ली है। जितना आपका आर्मोल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है टेन पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ पर ओपन साइड से हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी स्लीव्स की कटिंग करेंगे।
अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। अभी यहाँ पर हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्महोल ड्रॉ कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो सबसे पहले हम फ्रंट नेक बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है। इस पट्टी को हम इसके ऊपर रख लेंगे उल्टा और स्टिच कर लेंगे। तो हमने पट्टी को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं और इस पट्टी को हमें अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने इसको डबल फोल्ड कर दिया है। अभी इसके ऊपर हम लेस लगा लेंगे एकदम पतली सी, तो ये ऑप्शनल है। तो हमने यहाँ पर लेस लगा ली है। तो इस तरह से फ्रंट नेक रेडी हो गया है। अभी बैक नेक बनाएंगे। तो बैक नेक बनाने के लिए हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे हम इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। उसके बाद हम इस पट्टी को अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे और बैक नेक रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव्स के बॉटम को हमें डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर भी हमें लेस स्टिच कर लेनी है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स के बॉटम को हमने डबल फोल्ड कर दिया है और लेस भी स्टिच कर ली है। अभी स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम दूसरा स्लीव्स भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें इसको उल्टा करना है और दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर लेनी है और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है।